हेलो ऑफिसर्स, ADDA247 के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो यहाँ पर जैसे ही अभी यहाँ पर हम डेली सेशंस ले रहे हैं, उनमें प्रैक्टिस कर रहे हैं, टाइमर लगा के प्रैक्टिस कर रहे हैं, Inequality का जैसे ही मतलब, अ, क्वेश्चंस आते हैं और वहाँ पे कुछ क्वेश्चन के आंसर आइदर और में आते हैं, तो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट पूछने लगते हैं कि आइदर और की कंडीशन क्या है, एग्जैक्टली आइदर और कैसे बनता है, है ना। आप में से बहुत सारे लोगों को आइदर और Inequality में एकदम क्लियर है, पर कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने प्रिपरेशन अभी स्टार्ट किया है तो उनको ज़रा आइदर और समझने में प्रॉब्लम आती है, है ना। तो उ-, ये सेशन उनके लिए है जिनके Inequality में आइदर और के क्वेश्चंस गलत होते हैं, जिन्होंने अभी अभी स्टार्ट किया है या फिर जो पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं पर आइदर और में अभी भी उनकी कहीं ना कहीं गलतियाँ हो रही है। तो ये एग्जैक्टली हम आज इस छोटे से सेशन में Inequality में आइदर और कैसे होता है ये समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने आइदर और की कंसेप्ट को समझने के लिए एक स्टेटमेंट लिया हुआ है। स्टेटमेंट एकदम सिंपल सा और छोटा सा है। A is greater than B, B is greater than equal to C is greater than equal to D is less than equal to E and is less than F। ये एकदम सिंपल सा स्टेटमेंट लिया है। हमने यहाँ पर दो कंक्लूजन्स लिए हैं, B is greater than D and B is equal to D, ठीक है। सबसे पहले तो हम क्या चेक करेंगे, ये कंक्लूजन सही है या नहीं, ये चेक करेंगे। B और D के बीच में अगर हमें रिलेशन निकालना है तो B और D के बीच में हमें रिलेशन क्या मिलता है, B is greater than और इक्वल टू D। B से लेकर D तक जाते हैं, ये दो सिंबल सेम ही है, प्रायोरिटी सेम ही रहेगी। तो B और D के बीच में आंसर क्या मिलता है, रिलेशन क्या मिलता है, B is greater than और इक्वल टू D। Okay, अब देखो ये रिलेशन ना तो इससे 100% मैच करता है ना इससे 100% मैच करता है, मतलब ये दोनों भी कंक्लूजन क्या होने चाहिए थे, गलत होने चाहिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दोनों भी कंक्लूजन गलत हुए हैं तो इसका आंसर नाइदर नॉर नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर कुछ कंडीशन सेटिस्फाई होती है और उन कंडीशंस के सेटिस्फाई होते हुए इसका आंसर आइदर और आता है, ठीक है। इसका आंसर आइदर और कैसे आता है, कुछ कंडीशंस है, वो कंडीशंस हम यहाँ पे देख लेंगे। सबसे पहली कंडीशन हम देखते हैं क्या है। सबसे पहली कंडीशन ये होती है हमारे पास, हमारे पास दो ऐसे कंक्लूजन होने चाहिए जिनमें सेम वेरिएबल हो। तो पहली कंडीशन है हमारे पास दो ऐसे कंक्लूजन जिनमें सेम वेरिएबल हो। यहाँ पे देखो B D B D दोनों भी कंक्लूजन में सेम वेरिएबल आ चुके हैं, यानी आइदर और की पहली कंडीशन सेटिस्फाई होती है। ओके, दूसरी कंडीशन आइदर और के लिए ये होती है कि वो दोनों के दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या है, वो दोनों के दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए। यहाँ पर हमने पहले ही देखा हुआ है कि ये दोनों कंक्लूजन क्या हो रहे हैं, गलत हो रहे हैं, ठीक है। एंड तीसरी कंडीशन ये होती है कि all possible relations must have been covered. तीसरी कंडीशन क्या होती है, all possible relations must be covered. इसका मतलब क्या होता है समझते हैं पहले।
अब यहां पर देखो, यहां पर हमें बी और डी के बीच में रिलेशन क्या मिला था, B is greater than और इक्वल टू डी। यहां पर बी और डी के बीच में जो भी रिलेशन मिला है उससे रिलेशन कितने पॉसिबल हो सकते हैं बी और डी के बीच में, बी डी से बड़ा हो सकता है या फिर बी डी के बराबर हो सकता है। ठीक है, ऑल पॉसिबल रिलेशन मतलब बी और डी के बीच में यहाँ पर जो रिलेशन मिला था उससे कितने रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं, तो हमारा आंसर है सिर्फ दो रिलेशन पॉसिबल होते हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पर क्या ये दोनों के दोनों रिलेशन ऑप्शंस में कवर हो चुके हैं, देखते हैं। B is greater than D first option में आ चुका है, B is equal to D second option में आ चुका है। आइदर और की तीनों भी कंडीशन सेटिस्फाई होती है, इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आता है, आइदर और आता है। इसीलिए पहला जो हमने यहाँ पे सेट लिया था इसका आंसर क्या आएगा, आइदर और आएगा। इसी तरीके से कंक्लूजन के और एक सेट को चेक करते हैं। अब हमें यहाँ पर पहला कंक्लूजन दिया है A is greater than E और दूसरा कंक्लूजन दिया है A is less than और इक्वल टू ई। ठीक है, अब यहाँ पे चेक करते हैं इसमें आंसर आइदर और होगा या नहीं होगा। सबसे पहले तो हमें Inequality में जब कभी भी हमें ऑप्शंस मिलेंगे सबसे पहले एक चीज देखनी है कि कोई दो कंक्लूजन हमारे पास ऐसे है क्या जिनमें वेरिएबल सेम है। ओके, यहाँ पर ए और ई, ए और ई दोनों में भी ए और ई आ चुके हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर आइदर और बनने का चांस था। आइदर और की पहली कंडीशन यहाँ पर सेटिस्फाई हो चुकी है। ठीक है, पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो चुकी है। रिलेशन हम देखते हैं ए और ई के बीच में अपोजिट फैमिली के मेंबर्स आ रहे हैं, मतलब ये रिलेशन क्या होना चाहिए, can not be determined. A और ई के बीच में रिलेशन क्या होना चाहिए यहाँ पर, can not be determined. Reason क्या है कि अपोजिट फैमिली के मेंबर can not be determined, तो पहला कंक्लूजन गलत हो जाएगा और दूसरा भी कंक्लूजन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आइदर और की पहली कंडीशन तो सेटिस्फाई हो ही गई थी, दोनों भी कंक्लूजन गलत हो चुके हैं, तो दूसरी भी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई यहाँ पे। तीसरी कंडीशन चेक करते हैं, all possible relation must be covered. यहां पर ए और ई के बीच में रिलेशन क्या मिला है हमें, can not be determined. Can not be determined का मतलब होता है कि यहां पर ए जो है ई से बड़ा हो सकता है या फिर ए जो है ई के बराबर हो सकता है या फिर ए जो है ई से छोटा हो सकता है। यहां पर कैन not be determined का मतलब क्या है, ए जो है ई से बड़ा हो सकता है, बराबर हो सकता है या फिर छोटा हो सकता है, तीनों में से कुछ भी रिलेशन वहां पर एग्जिस्ट हो सकता है। ठीक है, अब हमें ये तीनों भी रिलेशन चेक करने थे ये तीसरी कंडीशन चेक करने के लिए। A is greater than E पहले ऑप्शन में आ चुका है, A is equal to E यहाँ पर छुपा हुआ है, देखो यहाँ पर A is equal to E है and A is less than E यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर तीसरी कंडीशन सेटिस्फाई होती है, तीनों भी कंडीशन सेटिस्फाई हुई है, इसीलिए इसका भी आंसर क्या आना चाहिए था, आइदर और आना चाहिए था, ठीक है। यहाँ पर आंसर क्या आना चाहिए था, आइदर और आना चाहिए था। अब यहाँ पर जिन्होंने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट किया है और जिनको थोड़ा बहुत इसके बारे में एकदम क्लैरिटी नहीं है, वो यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि दो कंडीशन कब चेक करनी है, क्योंकि हमने यहाँ पर तीसरी कंडीशन चेक करने के लिए रिलेशन कितने चेक किए थे, सिर्फ दो चेक किए थे, और यहाँ पर कितने कर रहे हैं, तीन। अब दो कब करने हैं, तीन कब करने हैं, यहाँ पर देखो ये डिपेंड करता है हमें यहाँ पर उन दो एंटिटीज के बीच में कौन सा रिलेशन मिलता है। ये किस बात पे डिपेंड करता है, यहाँ पर हमें उन दो एंटिटीज के बीच में कौन सा रिलेशन मिलता है। अगर, अगर हमें यहाँ पर कॉम्बिनेशन वाला साइन मिलता है, यानी कि ग्रेटर देन इक्वल टू और लेस देन इक्वल टू वाला, तो हमें रिलेशन कितने चेक करने होते हैं, दो रिलेशन चेक करने होते हैं। अगर हमें कैन नॉट बी डिटरमाइंड मिलता है तो कैन नॉट बी डिटरमाइंड में पॉसिबल रिलेशन कितने आते हैं, तीन आते हैं। तो अगर relation can not be determined मिलता है तो तीन रिलेशन चेक करेंगे, और अगर relation greater than equal to और लेस देन इक्वल टू यानी कॉम्बिनेशन वाला मिलता है तो हम सिर्फ दो रिलेशन चेक करेंगे, ठीक है। इसी को ध्यान में रखते हुए एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इसके ऊपर। हमें यहाँ पर दिया है A is greater than F and दूसरा कंक्लूजन दिया है F is less than और इक्वल टू ए, ठीक है। हमें यहाँ पर ये कंक्लूजन्स दिए हैं। अब यहाँ पर देखो ए एफ ए एफ क्या कहा था, जैसे ही Inequality का क्वेश्चन दिखता है सबसे पहले ऑप्शन स्कैन करो और देखो कि कोई दो ऑप्शन ऐसा है कि जिनमें वेरिएबल सेम है। यहाँ पर तो वो आ चुके हैं। अब यहाँ पर पहली कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गई आइदर और की, चलो दूसरी कंडीशन चेक करते हैं। ए और एफ के बीच में हमें रिलेशन क्या मिलता है यहाँ पर, can not be determined. A और एफ के बीच में रिलेशन हमें क्या मिला यहाँ पर, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, क्योंकि ये दो मेंबर्स अपोजिट फैमिली से थे, तो दोनों भी क्या होने चाहिए थे, गलत। आइदर और की दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो चुकी है यहाँ पर, ठीक है। तीसरी चेक करते हैं कि सारे पॉसिबल रिलेशन कवर हो चुके हैं। क्या क्या पॉसिबल रिलेशन हो सकते हैं यहाँ पर ए और एफ के बीच में, कैन नॉट बी डिटरमाइंड है, इसका मतलब कितने रिलेशन पॉसिबल हो सकते हैं, तीन रिलेशन। पहला क्या होगा, A is greater than equal to F हो सक-, ग्रेटर देन एफ हो सकता है। दूसरा क्या हो सकता है, ए एफ के बराबर हो सकता है। तीसरा क्या हो सकता है, ए एफ से छोटा हो सकता है। चेक करते हैं, A is greater than F आ चुका है, A is equal to F यहाँ पर आ चुका है। A is less than F, A is less than F ना तो यहाँ पर है ना यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ पर दिखने के लिए तो तीनों सिंबल दिख रहे हैं हमें, ठीक है, पर ये तीनों सिंबल देख के आइदर और मार्क नहीं करना होता है, ये रिलेशंस देखकर मार्क करना होता है, ठीक है। तो किसी ने अगर तीन सिंबल देख के यहाँ पर आइदर और सोचा होगा तो वो गलत है, क्योंकि इसमें A is less than F, A is less than F यहाँ पर कहीं भी नहीं है, तो ये जो तीसरी कंडीशन है यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं होती है। हमें यहाँ पे क्या दिए देखा है, ऑल पॉसिबल रिलेशंस। हम किसकी बात कर रहे हैं, सारे पॉसिबल रिलेशंस की, ना कि सारे सिंबल्स की, ठीक है। तो यहाँ पर सारी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई है, मतलब साफ है आइदर और नहीं होना चाहिए। आइदर और नहीं होगा तो इसका मतलब ये दोनों गलत हो चुके हैं, तो यहाँ पर आंसर क्या होना चाहिए था इसका, नाइदर नॉर, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इस छोटे से सेशन में क्या देखा है कि Inequality में आइदर और कैसे चेक करते हैं, ठीक है। कब हमें दो कंडीशंस चेक करनी होती है, कब हमें तीन कंडीशंस चेक करनी होती है, ठीक है। और एग्जैक्टली तीसरे कंडीशन का मतलब क्या है, ऑल पॉसिबल रिलेशन इसका मतलब क्या है, ठीक है। तो I hope अभी इतना डिस्कस करने के बाद यहाँ से आगे आइदर और में आपसे गलती नहीं होगी, आइदर और के सारे क्वेश्चंस जो है आप सही करोगे, ठीक है। तो ये बस सेशन, छोटा सा सेशन उनके लिए था जो आइदर और में गलत कर रहे थे, ठीक है। अगर आपको ये सेशन अच्छे से समझ में आ गया है, अच्छा लगा है आपको, और आप चाहते हो ऐसे ही छोटे-छोटे सेशंस आपके लिए बनाते रहें जिसमें आप छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर कंसेप्ट्स क्लियर करते रहें, तो सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you and have a great day.